इसके बाद है अमीनो एसिड का क्लासिफिकेशन। तो अमीनो एसिड को किस आधार पर डिवाइड किया गया है? इस पर प्रेजेंट आर ग्रुप के आधार पर, एल्काइल ग्रुप के आधार पर। क्या क्या बताए थे, कौन से कौन से होते हैं? एलिफेटिक और एरोमेटिक। फिर से एलिफेटिक को डिवाइड किया गया है चार कैटेगरी में। पहले कौन से होते हैं? Neutral Amino Acid, उदासीन अमीनो अम्ल। तो ऐसे अमीनो अम्ल जिसमें अमीनो समूह और कार्बोक्सिलिक समूह की जो मात्रा है कैसी होती है, एक बराबर होती है, उनको क्या बोलेंगे? उदासीन अमीनो अम्ल। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जितना धनावेश आएगा उतना ही ऋणावेश आएगा, तो जो कुल आवेश है कितना हो जाता है? जीरो। तो नेट चार्ज इसमें कितना होगा? जीरो होता है, इसलिए इसको क्या कहेंगे? उदासीन। अगले होते हैं बेसिक अमाइनो एसिड, क्षारीय अमीनो अम्ल। तो क्षारीय गुण के लिए कौन सा ग्रुप होता है? एन एच टू या C double O H? N H two. तो जिसमें एक एक्स्ट्रा एन एच टू ग्रुप होता है उसको क्या बोलेंगे? बेसिक अमाइनो एसिड या क्षारीय अमीनो अम्ल। ठीक है, नेक्स्ट है एसिडिक अमीनो एसिड, अम्लीय अमीनो अम्ल। तो अम्लीय प्रवृत्ति के लिए कौन सा ग्रुप प्रेजेंट होता है? C double O H carboxylic group. तो जिसमें एक्स्ट्रा कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है उसको क्या बोलेंगे? एसिडिक अमाइनो एसिड, अम्लीय अमीनो अम्ल। अगले होते हैं सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड, ऐसे अमीनो अम्ल जिसमें क्या उपस्थित हो? सल्फर उपस्थित हो, उनको क्या बोलेंगे? सल्फर युक्त अमीनो एसिड। और अगले होते हैं एरोमेटिक अमाइनो एसिड, जिसमें चक्रीय संरचना पाई जाती है, ठीक है, जिसमें रिंग प्रेजेंट हो उसको क्या कहेंगे? Aromatic amino acid. आवश्यकता के आधार पर ये दो प्रकार के होते हैं, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल। आवश्यक अमीनो अम्ल, ठीक है, और दूसरे कौन से हो जाएंगे? अनावश्यक अमीनो अम्ल। तो जिस चीज़ की हमें आवश्यकता होती है वो उसका हम कहाँ से ग्रहण करेंगे? बाहर से। तो ऐसे अमीनो अम्ल जिसको हम बाय फूड, जिसको हम किसके द्वारा? भोजन के द्वारा ग्रहण करते हैं, या फिर जो हमारे शरीर के अंदर नहीं बनते हैं, उनको क्या बोलेंगे? आवश्यक अमीनो अम्ल। और जो हमारे शरीर के अंदर ही बन जाते हैं, बाहर से जरूरत पड़ेगी नहीं पड़ेगी। तो ऐसे अमीनो अम्ल जिसे हम बाहर से नहीं लेते हैं, जो हमारे शरीर के अंदर ही बन जाते हैं, वो कौन से हो जाएंगे? नॉन एसेंशियल या अनावश्यक अमीनो अम्ल, जो हमारी बॉडी के अंदर ही बन जाते हैं, उन्हें हमें बाहर से लेने की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी? कुछ तो बोलो, नहीं पड़ेगी, है ना। और जो हमारे शरीर में नहीं बनते उन्हें कहाँ से लेना पड़ेगा? बाहर से। बाहर से कैसे लेंगे? टैबलेट के रूप में तो लेंगे नहीं, है ना। किस रूप में लेते हैं? भोजन के रूप में। भोजन में अमीनो एसिड होते हैं, प्रोटीन होता है, प्रोटीन में ही क्या पाए जाते हैं? अमीनो एसिड पाए जाते हैं, ठीक है। तो आवश्यकता के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल। जिनकी हमें आवश्यकता होती है, जिसे हम बाहर से ग्रहण करते हैं वो आवश्यक, जो हमारे शरीर के अंदर बन जाते हैं वो कौन से हो जाएंगे? अनावश्यक, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल। तो इसमें से भी हमने कौन सा पॉइंट लिया था? Neutral Amino Acid. एग्जाम्पल बताए थे इसके कौन से कौन से हैं?
ग्लाइसिन, एलेनिन, वैलिन, ल्यूसिन और आइसी आइसोल्यूसिन। ठीक, तो पहले है उदासीन अमीनो अम्ल। किसको बोलेंगे उदासीन अमीनो अम्ल? ऐसे अमाइनो एसिड जिसमें अमीनो और कार्बोक्सिलिक समूह की संख्या समान होती है। ठीक, तो अमीनो और कार्बोक्सिलिक समूह की संख्या समान वाले अमीनो एसिड को उदासीन अमीनो एसिड कहा जाता है और इनके पास कुल आवेश कितना होता है? शून्य। नेट चार्ज होना चाहिए जीरो। कैसे होगा नेट चार्ज? जैसे मान लो कि एक स्ट्रक्चर लेते हैं तो इसमें जो सेंट्रल कार्बन होता है उसको कौन सा कार्बन कहेंगे? अल्फा कार्बन। एक तरफ कौन सा ग्रुप होगा? सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच होता है। एक तरफ कौन सा होगा? एन एच टू ग्रुप, एक तरफ हाइड्रोजन और यहाँ पर एल्काइल ग्रुप होता है। ठीक, अब एसिड क्या काम करता है? ये इजीली H plus को डोनेट कर देगा। तो जो H plus है ये यहाँ से किसके पास आ जाएगा? एन एच टू के पास में, अमीनो ग्रुप के पास में, और एन एच टू किसमें बदल जाएगा? एन एच थ्री प्लस में, और ये किसमें बदल जाएगा? सी डबल ओ माइनस में। अब बराबर मात्रा में आवेश है तो कुल आवेश कितना आ जाएगा? जीरो। ठीक, तो जिसमें नेट चार्ज कितना हो? जीरो हो, उसको क्या बोलेंगे? Neutral amino acids. Example glycine, alanine, valine, leucine और आइसोल्यूसिन। इसमें फर्स्ट वाला पढ़ लिए थे क्या? सेकंड भी पढ़ लिए थे। चलो फिर से पढ़ लेते हैं ग्लाइसिन। तो ग्लाइसिन क्या है? सिंपलेस्ट और स्मॉलेस्ट अमाइनो एसिड है जिसका मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है? 75 डाल्टन। इसमें आर ग्रुप प्रेजेंट होता है क्या? नहीं होगा। ये कैसा होता है? Without are group. इसकी जगह पर इस पे क्या प्रेजेंट होता है? हाइड्रोजन। इसमें कौन सा कार्बन होता है? अकिरल कार्बन होता है, मतलब किरल कार्बन इसमें एब्सेंट होता है। इसके अलावा ये नॉन पोलर है। नॉन पोलर मतलब अध्रुवीय होता है, अध्रुवीय प्रकृति का है। इसके अलावा हाइड्रोफोबिक है। हाइड्रोफोबिक किसको कहते हैं? जल में अघुलनशील या जल विरागी। ठीक है, ऐसे अमीनो एसिड जो जल से दूर भागते हैं क्या हो जाएंगे? जल विरागी। Mostly present in alpha helix. Alpha helix पढ़े हैं प्रोटीन का स्ट्रक्चर, उसमें क्या प्रेजेंट होता है? अधिकतर ग्लाइसिन प्रेजेंट होता है, क्योंकि ये सबसे सरलतम और स्मॉलेस्ट है। इसके अलावा ये मोस्ट फ्लेक्सिबल होता है। तो बॉडी के ऐसे पार्ट्स जहां पर फ्लेक्सिबिलिटी की जरूरत होती है, जैसे कि हेयर्स, हेयर्स जिसके कैसे होते हैं? कर्ली हेयर्स होते हैं, वो स्प्रिंग के जैसे कैसे होते हैं? फ्लेक्सिबल। तो फ्लेक्सिबिलिटी के लिए यहाँ पर कौन सा अमीनो एसिड प्रेजेंट होता है? ग्लाइसिन। फ्लेक्सिबल समझते हो ना? प्रत्यास्थ नहीं पता, और ये है ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर। सेंटर वाले कार्बन को कौन सा कार्बन कहते हैं? अल्फा कार्बन, ठीक है। इससे एक तरफ कौन सा ग्रुप अटैच रहेगा? कार्बोक्सिलिक ग्रुप, एक तरफ अमाइनो ग्रुप, एक तरफ हाइड्रोजन और एक तरफ आर ग्रुप होता है। तो ग्लाइसिन में आर ग्रुप की जगह में क्या प्रेजेंट होगा? हाइड्रोजन, ठीक है। अब ये जो ग्लाइसिन है ये ज्विटर आयन में कब बदलता है? किसको कहते हैं ज्विटर आयन? जिसमें धनात्मक और ऋणात्मक आवेश दोनों होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच जो बॉन्ड है, यहाँ के इलेक्ट्रॉन कौन खींच लेगा? ऑक्सीजन, क्योंकि ये कैसा होता है, ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। तो यहाँ से H किस रूप में निकल जाएगा? H plus के रूप में निकल जाएगा। अभी जो H plus है ये किसके पास जाता है? नाइट्रोजन के पास। नाइट्रोजन में क्या होते हैं? लोन पेयर होते हैं। ये अपना लोन पेयर किसको दे देगा? इस हाइड्रोजन को। तो NH2 से क्या बच जाएगा? NH3 plus. तो इस पर कौन सा चार्ज आ गया? पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पर कौन सा चार्ज आ गया? नेगेटिव चार्ज, ठीक। तो ऐसे अमीनो एसिड या ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों हो, उसको क्या बोलेंगे? स्वेटर आयन, ठीक है। तो ये ग्लाइसिन का सिंपल स्ट्रक्चर है और ये किसमें कन्वर्ट हो सकता है? ज्विटर आयन में। अब इसमें पेप्टाइड बॉन्ड कैसे बनते हैं ये भी बताया था। कैसे बनते हैं पेप्टाइड बॉन्ड? पहले अमीनो एसिड का कौन सा ग्रुप? कार्बोक्सिलिक ग्रुप, और इसका OH। दूसरे अमीनो एसिड का अमीनो ग्रुप का हाइड्रोजन। ये दोनों किस रूप में निकल जाएंगे? जल के अणु के रूप में, H2 के रूप में बाहर निकल जाएंगे। और ये वाला जो कार्बन है और जो नाइट्रोजन है एक सिंगल बॉन्ड से अटैच हो जाएगा। इसी बॉन्ड को कौन सा बॉन्ड कहते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड। और इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ओमेगा से, ठीक। इसके पहले यहाँ पर देखो कौन सा है कार्बन है, ये अल्फा कार्बन है और ये नॉर्मल कार्बन है। इन दोनों के बीच में कौन सा बॉन्ड बनता है? साई बॉन्ड। और नाइट्रोजन और अल्फा कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड बनता है? Phi bond. तो ये वाला जो बॉन्ड है स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड होता है, ठीक है, मजबूत बंध है। तो ये जो मजबूत बंध है ये रोटेट हो सकता है क्या? जैसे मान लो इसको हमें क्या करना है, ऐसे रोटेट करना है, घुमाना है। बहुत सारी ऐसी संरचना होती है जहां पर प्रोटीन को फोल्ड होना पड़ता है। फोल्डिंग समझते हो? जैसे क्या होगा कि जैसे अल्फा हेलिक्स बनाना है तो प्रोटीन कैसे हो जाएगा? ऐसा फोल्ड होगा। तो फोल्डिंग के टाइम में बंध को क्या कैसा होना पड़ेगा? रोटेट होना पड़ेगा, घूमना पड़ेगा। तो ये वाला बंध तो नहीं घूम सकता, तो कौन से बंध घूमते हैं? ये साई बॉन्ड और फाई बॉन्ड, ठीक। तो इसलिए तीनों बॉन्ड के बारे में पता होना जरूरी है। तो जो ओमेगा बॉन्ड है ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, इसलिए ये रोटेट नहीं हो सकता। आगे बढ़े, ग्लाइसिन के बाद में अगला कौन सा है? एलानिन। तो एलानिन स्मॉल अमाइनो एसिड है जिसमें एल्काइल ग्रुप की जगह में क्या प्रेजेंट होता है? मेथाइल ग्रुप, ठीक। ये देखो कार्बन कौन सा है? अल्फा कार्बन, फिर carboxylic group, amino group, hydrogen, और नीचे कौन होता है यहाँ पर? मेथिल ग्रुप। तो यहाँ पर आर ग्रुप की जगह में कौन प्रेजेंट है? मेथिल ग्रुप है। इसमें कितने किरल कार्बन होते हैं? एक किरल कार्बन। किसको कहते हैं किरल कार्बन? जो चार अलग अलग दिशाओं में चार बंध बनाता है। ऊपर बनाया हाइड्रोजन के साथ में, यहाँ नाइट्रोजन के साथ में, यहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड। हमें एटम नहीं देखना है ना, हमें क्या देखना है? ग्रुप।
यहाँ पर कौन सा ग्रुप है? कार्बोक्सिलिक ग्रुप, और यहाँ पर कौन सा ग्रुप है? मैथिल ग्रुप। ठीक, तो चार डिफरेंट बॉन्ड बनाया है, इसलिए कौन सा कार्बन हो गया? किरल कार्बन। और जहां पर भी किरल कार्बन प्रेजेंट होता है, ऐसा मॉलिक्यूल कैसा होगा? ऑप्टिकली एक्टिव, प्रकाश सक्रिय। तो ग्लाइसिन को छोड़कर जितने भी अमीनो एसिड हैं वो कैसे होते हैं? प्रकाश सक्रिय होते हैं। मतलब कि ये लाइट को दो अलग अलग दिशाओं में घुमा सकते हैं, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। जो क्लॉकवाइज घुमाएगा वो कौन सा फॉर्म हो जाएगा? डी फॉर्म, और जो एंटी क्लॉकवाइज घुमाता है वो एल फॉर्म। ठीक, इसके अलावा ये भी कैसा होता है? हाइड्रोफोबिक, जल विरागी, मतलब जल में ये नहीं घुलता है। आगे बढ़े, ये हो गया था एलानिन भी। थर्ड कौन सा है? वैलिन। तो वैलिन भी स्मॉल अमाइनो एसिड है, लेकिन इसमें क्या निकल जाती है? शाखा निकल जाती है। तो ये शाखा युक्त या ब्रांच्ड अमाइनो एसिड है, जिसका आकार कैसा होगा? वी शेप होता है। ठीक, देखो ये कौन सा कार्बन हो गया? अल्फा कार्बन। ये कौन सा ग्रुप? कार्बोक्सिलिक ग्रुप। इस तरफ ये कौन सा ग्रुप? अमाइनो ग्रुप। अब एक तरफ होता है हाइड्रोजन और एक तरफ कौन सा ग्रुप होता है? Are group. तो यहाँ पर देखो जो आर ग्रुप है ये कैसा स्ट्रक्चर बना रहा है? वी के जैसा। ठीक, तो यहाँ पर जो आर ग्रुप है वो होता है आइसोप्रोपाइल और इसका आकार कैसा होता है? वी शेप का। ठीक, ये कौन सा ग्रुप है? Isopropyl C C H C H three C H three. ये कौन सा ग्रुप हो गया? आइसोप्रोपाइल। इसमें कितने किलो कार्बन होते हैं? केवल एक ही किलो कार्बन होता है। तो ये भी कैसा होगा? ऑप्टिकली एक्टिव, प्रकाश सक्रिय, मतलब प्रकाश को दो विभिन्न दिशाओं में घुमा सकता है। इसके भी दो फॉर्म होंगे, एल फॉर्म और डी फॉर्म। इसके अलावा इसमें दो चीज़ें और होती हैं, एक हमने बताया थे कैपिटल डी स्मॉल डी और कैपिटल आर और कैपिटल कैपिटल एस, डी और एल फॉर्म और आर और एस फॉर्म। अगर कार्बोक्सिलिक ग्रुप का ये जो ओ एच है ये राइट साइड में है तो कौन सा फॉर्म हो जाएगा? डी फॉर्म। लेफ्ट साइड में है तो एल फॉर्म। अमीनो ग्रुप अगर राइट साइड में है तो आर फॉर्म, अगर लेफ्ट साइड में है तो एस फॉर्म। ठीक, आगे बढ़े। ये नोट करनी थी ना कल, कर लो, हाँ पीडीएफ से कर लेना इसको ना। अब वैलिन के बाद अगला कौन सा स्ट्रक्चर है? अगला कौन सा अमीनो एसिड? ल्यूसीन। ल्यूसीन भी ब्रांच्ड अमाइनो एसिड है, मतलब इसमें भी क्या निकलती है? शाखा निकलती है। और इसका जो आकार है कैसा होगा? वाई शेप्ड। ठीक, और इसमें एल्काइल ग्रुप में कौन सा ग्रुप प्रेजेंट होता है? ब्यूटाइल। यहाँ पर देखो एक दो तीन चार, कितने कार्बन हो गए? चार कार्बन। इसका अगर हम शेप देखें तो इसका आकार कैसा हो जाएगा?
वाई आकार का। ठीक, इसको अगर हम ऊपर की तरफ लेते हैं तो कैसा आकार बनेगा इसका? वाई से। तो ल्यूसीन में जो आर ग्रुप है इसका आकार देखो, हम अमीनो एसिड का आकार नहीं बता रहे हैं, किसका आकार बता रहे हैं? आर ग्रुप का। आर ग्रुप की जगह में कौन प्रेजेंट होता है? ब्यूटाइल, जिसका शेप कैसा होगा? वाई शेप। इसमें भी कितने किरल कार्बन होते हैं? एक ही किरल कार्बन होता है, और इसका नेचर कैसा होगा? हाइड्रोफोबिक, जल विरागी। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे अमीनो एसिड होते हैं जो हाइड्रोफिलिक भी होते हैं। तो ये शाखायुक्त है, वाई आकार का है। एल्काइल ग्रुप की जगह में क्या होगा? ब्यूटाइल होता है। ल्यूसीन के बाद में अगला कौन सा है? आइसोल्यूसीन। अब आइसोल्यूसीन भी किस टाइप का स्ट्रक्चर है? ब्रांच स्ट्रक्चर है। इसका आकार भी हल्का सा वाई के जैसा होता है, पर कंप्लीटली वाई नहीं होता है ना। इसमें आर ग्रुप की जगह में कौन सा ग्रुप होगा? आइसोब्यूटाइल। समझते हो आइसोब्यूटाइल क्या होगा? C S three C H, यहाँ पर जो कार्बन है कौन सा वाला होगा? एक सिंगल कार्बन जिससे एक हाइड्रोजन अटैच रहता है। तो C H three C H C H two C H three, ये वाला जो ग्रुप है ये कौन सा ग्रुप हो गया? आइसोब्यूटाइल। किसमें प्रेजेंट होता है ये? आइसोल्यूसीन में। तो ब्रांच अमीनो एसिड है, आर ग्रुप की जगह में आइसोब्यूटाइल होता है। और इसकी खास बात यह है कि इसमें दो किरल कार्बन होते हैं। किरल कार्बन मतलब जो चार दिशाओं में अलग अलग बंध बनाते हैं। पहला हो जाएगा ये अल्फा कार्बन, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप से, दूसरा अमाइनो ग्रुप से, तीसरा हाइड्रोजन ग्रुप से, और चौथा ये कौन सा ग्रुप है? आइसोप्रोपाइल ग्रुप। तो पहला किरण कार्बन कौन सा आ गया? ये वाला, ये होता है किरल कार्बन। दूसरा किरल कार्बन होगा ये वाला। इसलिए देखो इस तरफ किससे बंध बनाया? कार्बन से। दूसरा बंध किससे बनाया? हाइड्रोजन से। तीसरा बंध कौन से समूह से बनाया? मैथिल। अगर हम इस अकेले को देखें तो ये मैथिल ग्रुप है, और ये वाला कौन सा ग्रुप है? एथिल ग्रुप है। तो चार अलग अलग बंध बना रहा है, इसलिए ये भी कौन सा कार्बन आएगा? किरल कार्बन। तो इसमें कितने किरल कार्बन होते हैं? दो। अगर क्वेश्चन आए कि कौन से अमाइनो एसिड में दो किरल कार्बन उपस्थित होते हैं, तो क्या आंसर आएगा? आइसोल्यूसीन। बाकी में हमने कितने कितने पढ़े हैं? एक एक पढ़े हैं, ठीक है। तो ये शाखायुक्त है, वाई आकार का है, कंप्लीटली वाई से इसका नहीं होता है ना। और आर यानी एल्काइल ग्रुप के में क्या प्रेजेंट होता है? आइसोब्यूटाइल। इसमें दो कैरल कार्बन प्रेजेंट होते हैं। और इसका नेचर भी कैसा है? हाइड्रोफोबिक, जल जलरागी या जल विरागी? जल विरागी, ठीक है। नोट कर रहे हो, साथ में कर लेना। नेक्स्ट, उसके बाद कौन सा है? आइसोल्यूसिन, ये तो हो गया था। Neutral amino acid, किसको बोलेंगे Neutral amino acid? जिसमें नेट चार्ज कुल आवेश कितना हो? ज़ीरो। ठीक, अब नेट चार्ज ज़ीरो आने के लिए क्या होना चाहिए? जितने इसमें अमाइनो ग्रुप हैं उतने ही इसमें कौन से ग्रुप होने चाहिए? सी ओ ओ एच कार्बोक्सिलिक। ठीक है, इससे क्या होगा कि जितने ये H plus को डोनेट करेंगे ये उतने ही H plus को एक्सेप्ट कर लेंगे, तो चार्ज कैसा आएगा? बराबर बराबर। ठीक, तो जिसमें एक समान आवेश हो या कुल आवेश कितना हो, ज़ीरो हो, उसको क्या बोलेंगे? उदासीन अमीनो अम्ल। इसके एग्जाम्पल हैं जी ए वी एल आई। क्या क्या नाम होते हैं इनके? ग्लाइसिन, एलानिन, वैलिन, ल्यूसीन या लाइसिन, ल्यूसीन और आइसोल्यूसीन। ये पांच अमीनो एसिड हैं जो कैसे होते हैं? उदासीन अमीनो अम्ल की कैटेगरी में आते हैं। ठीक, तो अब हमें एक एक के बारे में पढ़ना है, ग्लाइसिन, एलानिन, वैलिन, ल्यूसीन और आइसोल्यूसीन। इसको याद रखने की एक ट्रिक है, सभी कैरेक्टर को एक साथ लिख लो।
एग्जाम्पल है ना?
हाँ, अमीनो एसिड के एग्जाम्पल है, उदासीन अमीनो अम्ल के प्रकार या एग्जाम्पल। गावली एक वर्ड याद रख लो, तो जी से क्या बन जाएगा? ग्लाइसिन, ए से एलानिन, वी से वैलिन, एल से ल्यूसीन और आई से आइसोल्यूसीन। ठीक, तो सबसे पहले तो हमें 20 अमीनो एसिड के नाम याद करने पड़ेंगे। ठीक है, पहले इसको पढ़ लेते हैं, फिर हम बीस, बीस के नाम बता देंगे। नोट कर लो इतना। जिसमें जितने एन एच टू ग्रुप हो उतने ही कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी होने चाहिए, तब जाकर उसका कुल आवेश कितना आएगा? ज़ीरो। ठीक, अगर मान लो कि किसी एक की संख्या ज़्यादा है, जैसे एक एक्स्ट्रा क्या हो जाए, अमीनो ग्रुप हो जाए, तो उसमें एक्स्ट्रा पॉजिटिव चार्ज आएगा। ठीक है, नेट चार्ज कितना आना चाहिए इसमें? ज़ीरो आना चाहिए। तो जिसमें कुल आवेश ज़ीरो हो उसी को क्या बोलेंगे? उदासीन अमीनो अम्ल। Example glycine, alanine, valine, leucine और आइसोल्यूसीन। जिसमें पहला अमीनो एसिड पढ़ेंगे ग्लाइसिन। तो ग्लाइसिन सबसे सरलतम, सबसे छोटा यानी सबसे स्मॉलेस्ट अमीनो एसिड है, जिसमें किरल कार्बन अनुपस्थित होता है। किसको कहते हैं किरल कार्बन? अभी बताए थे, जो चार तरफ से अलग अलग बंध बनाता हो। ठीक, यानी कि इसमें चार जो कार्बन है वो चार अलग अलग बंध नहीं बना सकता। ठीक, तो ये ऑप्टिकली एक्टिव होगा या नहीं होगा? नहीं होगा। ठीक, प्रकाशीय रूप से ये सक्रिय नहीं होगा। तो हो गया दिक्कत, देखो जल्दी। सबसे छोटा और सबसे सरलतम अमीनो एसिड और किसमें केवल कार्बन नहीं होता, ऐसे तीन क्वेश्चन आते हैं ग्लाइसिन से। इससे बहुत बार क्वेश्चन आए हुए हैं। तो ग्लाइसिन को पढ़ना जरूरी है। ग्लाइसिन, ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर और क्या क्या इसमें इंपॉर्टेंट है। अब हो गया चार पांच वर्ड तो है।
ये ये वाला भी तो नहीं चमक रहा है? पक्का? चलो, कौन सा अमीनो एसिड पढ़ना है? ग्लाइसिन।
Bob.
ग्लाइसिन, ठीक है। तो जो ग्लाइसिन है सबसे सरलतम, ठीक है, और सबसे छोटा अमीनो एसिड है, ठीक है, सिंपलेस्ट और स्मॉलेस्ट अमाइनो एसिड है, जिसका मॉलिक्यूलर वेट 75 डाल्टन होता है। डाल्टन पता है क्या होता है? क्या है डाल्टन? इकाई है, है ना? किसकी इकाई है? इनके अणुभार को नापने की। कितना वेट होता है इसका? 75 डाल्टन। इसमें क्या अनुपस्थित होगा? कायरल कार्बन एब्सेंट होता है, अनुपस्थित होगा। तो इसकी वजह से ये प्रकाश सक्रिय होगा या नहीं होगा? नहीं होगा। नो ऑप्टिकली एक्टिव, ठीक। तो ये क्वेश्चन आता है, सबसे सरलतम अमीनो एसिड कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा है, या फिर कायरल कार्बन किसमें एब्सेंट होता है? किसमें एब्सेंट होता है? ग्लाइसिन में। नो ऑप्टिकली एक्टिव, ये ए नहीं है ना, वो है। इस तरह बना के देखते हैं इसका। सेंटर में कौन सा कार्बन होगा? अल्फा कार्बन। एक तरफ कौन सा ग्रुप होगा? कार्बोक्सिलिक ग्रुप। दूसरा साइड कौन सा होगा? एन एच टू ग्रुप। एक तरफ हाइड्रोजन और इस तरफ कौन सा ग्रुप होना चाहिए? आर ग्रुप, एल्काइल ग्रुप। तो यहाँ पर याद रखेंगे कि ग्लाइसिन में आर ग्रुप की जगह में क्या प्रेजेंट होता है? हाइड्रोजन। अब देखो ये चार अलग अलग बॉन्ड बना रहे हैं, क्या क्या प्रेजेंट है यहाँ पर? हाइड्रोजन। किसको कहते हैं कायरल कार्बन? जो चारों दिशाओं में चार अलग अलग टाइप के बंध बनाता है। यहाँ पर ये ऊपर की तरफ हाइड्रोजन से बंध बना रहा है, तो यहाँ पर भी हाइड्रोजन से बंध बना रहा है, एक जैसे बंद हो गए, तो कायरल कार्बन होगा या नहीं होगा? नहीं होगा। तो जो जहाँ पर कायरल कार्बन कैसा है? एब्सेंट है, क्योंकि आर ग्रुप की जगह में क्या प्रेजेंट होता है? हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है। ठीक, सबसे सरलतम, सबसे छोटा, सबसे इजी ग्लाइसिन। और याद रखेंगे ये सबसे ज्यादा प्रेजेंट होता है अल्फा हेलिक्स में।
Mostly present in alpha helix. सुना ये नाम? अल्फा हेलिक्स प्रोटीन के स्ट्रक्चर में। प्रोटीन के चार स्ट्रक्चर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी। प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक। तो द्वितीयक संरचना में दो होते हैं, अल्फा हेलिक्स और बीटा सीट। ठीक है, अल्फा कुंडली और बीटा लहरदार सीट। तो अल्फा हेलिक्स में क्या प्रेजेंट होता है ज़्यादातर? पता नहीं, ग्लाइसिन। बन जाएगा स्ट्रक्चर। सिंपलेस्ट है, स्मॉलेस्ट है, सबसे कम इसका वेट होता है। एम डब्ल्यू का मतलब मॉलिक्यूलर वेट, अणुभार, 75 डाल्टन। हो गया? टाइम कितना हो गया? तो एक और बता देते हैं, बाकी कल पढ़ेंगे फिर। बना चलो, और किसी का तो नहीं रह गया, लिख लो भाई। हो गया, सभी का हो गया। ये तो समझते हैं ना ऑप्टिकल एक्टिव क्या होता है। इसके बाद में अगला कौन सा है? एलानिन। चलो इसमें एक चीज़ और बोल गए अपन, इसके सिंगल लेटर कोड होते हैं और ट्रिपल लेटर कोड होते हैं। ग्लाइसिन को रिप्रेजेंट करते हैं सिंगल लेटर कोड में कैपिटल जी से और ट्रिपल लेटर कोड में जी एल वाई से। अब इसके सिंगल लेटर कोड और ट्रिपल लेटर कोड की जरूरत क्यों पड़ी? ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन पढ़ा है आप लोगों ने? क्या होता है ट्रांसक्रिप्शन? डीएनए में जो सूचनाएँ हैं उसका किसमें पहुंचना? आरएनए में पहुंचना। ट्रांसलेशन क्या होता है? आरएनए में जो सूचनाएँ हैं उसके द्वारा किसका निर्माण होना? प्रोटीन का निर्माण। अब प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है? अमाइनो एसिड से। ठीक है, तो जब हम पढ़ते हैं जेनेटिक कोड, नाम सुना है इनका? क्या होते हैं जेनेटिक कोड?
आरएनए में तीन लेटर के कोड होते हैं जो किसके लिए रहते हैं? Amino Acid के लिए रहते हैं। ये ये कोड क्या डिसाइड करता है? Amino Acid का सीक्वेंस। अगर एक सीक्वेंस भी इधर उधर हुआ तो प्रोटीन का पूरा स्ट्रक्चर बिगड़ जाता है, और प्रोटीन स्ट्रक्चर अगर बिगड़ जाए तो जो काम के लिए वो बनी होती है वो काम नहीं होता है। जैसे हीमोग्लोबिन, आपने एक बीमारी का नाम सुना होगा, sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia में क्या होगा, जो हीमोग्लोबिन है उसकी संरचना बदल जाती है। हीमोग्लोबिन क्या है? प्रोटीन है, प्रोटीन की चतुर्थक संरचना है। तो इसमें दो चेन होती हैं, सॉरी चार चेन होती हैं, दो अल्फा चेन और दो बीटा चेन, ठीक। तो उसमें क्या होगा कि अगर जेनेटिक कोड में एक भी कोड इधर से उधर हो जाए तो प्रोटीन का स्ट्रक्चर बदल जाता है। क्यों बदल जाता है? क्योंकि जो तीन लेटर है, जैसे मान लो कि ए यू जी, ये स्टार्ट कोडॉन होता है और ये कौन सा Amino Acid के लिए कोड करता है? मैथियोनिन के लिए, ठीक। अगर ए यू जी से ए सी जी हो जाए तो ये प्रोटीन बनेगा ही नहीं। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि ट्रांसलेशन की प्रोसेस कहाँ से स्टार्ट होती है? ए यू जी कोड पढ़कर। अगर ये कोड प्रेजेंट नहीं होगा तो ट्रांसलेशन की प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगी, ठीक। तो क्या होगा कि अगर एक भी कोड बदल जाता है तो कोड जो Amino Acid है वो नहीं बन पाएगा। तो जेनेटिक कोड को थोड़ा सा और आसान करने के लिए, और हम सारे जेनेटिक कोड को एक चार्ट में लिखते हैं, अब उस चार्ट में हम 20 Amino Acid के नाम लिखेंगे, तो नाम लिखने के लिए पर्याप्त जगह नहीं रहती। तो ऐसी Amino Acid को दर्शाने के लिए या तो सिंगल लेटर कोड का यूज़ करते हैं या तो ट्रिपल लेटर कोड का यूज़ करते हैं। जेनेटिक कोड में आप देखना कि जो चार्ट बना रहता है, टोटल कितने हैं? 64 कोड हैं, जिसमें 61 कोड क्या बनाते हैं? Amino Acid बनाते हैं, जबकि इसमें से जो तीन हैं वो किसका काम करते हैं? स्टॉप कोडॉन का काम करते हैं, ठीक है। तो ये जो 61 कोड्स हैं ये किसके लिए हैं? Amino Acid के लिए हैं। और वहाँ पर हम Amino Acid के ऐसे सिंगल लेटर कोड देंगे, देंगे जी ए वी एल आई, ठीक। तो ऐसे सिंगल लेटर कोड में उसको लिखते हैं। तो ग्लाइसिन के लिए सिंगल लेटर कोड क्या है? जी, और ट्रिपल लेटर कोड क्या है? जी एल वाई। ई अक्षर का संकेत जी, तीन अक्षर का संकेत जी एल वाई, ठीक। ऐसे एलानिन के लिए क्या होगा? एलानिन के लिए होता है सिंगल लेटर कोड ए और ट्रिपल लेटर कोड होता है A L, sorry A L N होगा जहाँ तक, वाई नहीं,
ठीक।
A L N, A L A होता है, सॉरी ए एल ए। ये हो गया सिंगल लेटर कोड और ये हो गया ट्रिपल लेटर कोड, ठीक। इसके अलावा ये भी सरलतम अमाइनो एसिड्स हैं, सरलतम अमीनो अम्ल। थोड़ा सा फर्क होता है, जैसे ग्लाइसिन में क्या नहीं होता, किरल कार्बन नहीं होता, लेकिन इसमें किरल कार्बन प्रेजेंट होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आर ग्रुप की जगह में क्या प्रेजेंट होगा, सी एच थ्री। कौन सा ग्रुप है ये?
मिथाइल, ठीक है, मैथिल ग्रुप प्रेजेंट होता है। अब ये सरलतम अमीनो अम्ल है, यहाँ पर आर ग्रुप की जगह में क्या होगा? मैथिल ग्रुप होगा। तो ये ऑप्टिकली एक्टिव होगा या नहीं होगा? होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर किरल कार्बन प्रेजेंट होता है, किरल कार्बन प्रेजेंट, जिसकी वजह से ये कैसा हो जाएगा? ऑप्टिकली एक्टिव, प्रकाश सक्रिय। इसका मतलब ये प्रकाश को किसी भी दिशा में घुमा सकता है। अगर इसका डी फॉर्म रहेगा तो वो किस दिशा में घुमाएगा? घड़ी की दिशा में, ठीक है, क्लॉकवाइज। और अगर एल फॉर्म है तो एंटी क्लॉकवाइज, ठीक। स्ट्रक्चर बनाते हैं। सेंटर में कौन सा कार्बन होगा? अल्फा कार्बन, एक तरफ सी ओ ओ एच, एक तरफ एन एच टू ग्रुप, फिर हाइड्रोजन, और इस अल्फा कार्बन से कौन ऐड हो जाएगा? सी एच थ्री, ठीक। यहाँ पर देखो चार डिफरेंट बॉन्ड बन रहे हैं। यहाँ पर अमाइनो ग्रुप है, ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ये हाइड्रोजन और ये मिथाइल ग्रुप। तो जो कार्बन चार डिफरेंट बॉन्ड, बॉन्ड बनाता है वो क्या हो जाएगा? किरल कार्बन। इसकी वजह से कैसा होता है? ऑप्टिकली एक्टिव। अब इसमें ध्यान रखेंगे कि इसका विन्यास भी निर्धारित होता है दो चीज़ों से, एक एन एच टू समूह से और एक सी ओ ओ एच से, ठीक। हमने बताया था ये दो टाइप होते हैं, एक होता है डी एंड एल आइसोमर और एक होता है आर एंड एस आइसोमर। अगर अधिकतम ओ एच कहाँ पर है? राइट हैंड साइड में है तो डी आइसोमर, और अगर लेफ्ट हैंड साइड में है तो एल आइसोमर। ऐसे ही होता है आर और एस। अगर अधिकतम एन एच टू समूह कहाँ पर है? राइट साइड में है तो आर, और अगर लेफ्ट साइड में है तो एस, ठीक। ये अपन कल पढ़ लेंगे, आज के लिए इतना ही, ठीक। इसके बाद के अमीनो एसिड पढ़ के आओगे, बीस अमीनो एसिड के नाम, उनका सिंगल लेटर कोड और ट्रिपल लेटर कोड, ये तीन चीज पढ़ के आओगे, हो जाएगा? हाँ, तो ऐसे बोल देते हैं, ऐसे करके ही आ जाओगे।